नमस्कार दोस्तों, हमारे online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है महत्वपूर्ण। क्या लिखा है? महत्वपूर्ण। देखिए म ह, देखिए आधा त और व संयुक्त है, ठीक ना, महत्व। देखिए प में बड़ी उ की मात्रा और ये अ के ऊपर रेफ की मात्रा, तो कैसे पढ़ेंगे? महत्वपूर्ण। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है व्यतीत। क्या लिखा है? व्यतीत। आधा व य, त में बड़ी की मात्रा थी और त, व्यतीत। कैसे पढ़ेंगे इसको हम लोग? व्यतीत। उसके बाद देखेंगे दोस्तों यहाँ पे लिखा है निर्माण। न में छोटी ई की मात्रा नी, देखिए माँ के ऊपर ये रेफ की मात्रा और अण, कैसे पढ़ेंगे? निर्माण। दोस्तों आज की इस class में मैं बहुत सारे कठिन कठिन शब्दों को इसी तरीके से, बिल्कुल आसान तरीके से आपको मैं लिखना सिखाऊंगा और उसका शुद्ध रूप से जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो भी सिखाऊंगा। दोस्तों हमारी सोच कैसी होती है, अच्छी होती है कि बुरी होती है, इससे रिलेटेड यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी है। इस कहानी को पढ़ने से आपको एक बहुत बड़ी सीख भी मिलने वाली है और आप बहुत अच्छा तरीके से hindi padhna likhna और बोलना सीख पाएंगे। तो दोस्तों यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मेरा वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो आइए दोस्तों बिना देरी किए हुए इस class को हम शुरू करते हैं। देखिए इस इस story का नाम है दोस्तों अच्छी सोच, ठीक ना, अच्छी सोच। हमारे खूब आराम से दोस्तों एक एक शब्दों को हम लोग पढ़ेंगे। जीवन में हमारी सोच ही सबसे महत्वपूर्ण होती है। हमारे जीवन में हमारी सोच ही सबसे महत्वपूर्ण होती है। हमारी सोच ही हमारे व्यक्तित्व, क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग? व्यक्तित्व का निर्माण करती है। हमारी सोच ही हमारे व्यक्तित्व का निर्माण करती है। ये कहानी एक अच्छी सोच के बारे में है। यह कहानी दोस्तों एक अच्छी सोच के बारे में है। एक आदमी का कहानी है जो बहुत अमीर था, उसके साथ कैसे क्या घटना घटता है और उसके सोच से क्या उसके उसमें परिवर्तन आता है, ये सब कुछ हम लोग इस कहानी में सीखेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा है, एक आदमी बहुत अमीर था। एक आदमी बहुत अमीर था, उसके पास जीवन व्यतीत करने की तमाम सुख सुविधाएँ थी। उसके पास जीवन व्यतीत करने की तमाम सुख सुविधाएँ थी। उसका एक बेटा था। उसका क्या था? एक बेटा था। उसके पास पैसों की कोई कमी नहीं थी। उसके पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, इसलिए वो अपने बेटे को जो चाहे वो दिलाता था। इसलिए वो अपने बेटे को जो चाहे वो दिलाता था। उसका बेटा अपना जीवन बहुत शांति से व्यतीत करता था। उसका बेटा अपना जीवन बहुत शांति से व्यतीत करता था। एक दिन इस आदमी ने सोचा कि मैं क्या होगा, मैं अपने बेटे को ये एहसास कराऊंगा कि तुम कितना शांति से तमाम सुख सुविधाएं के साथ अपना जीवन व्यतीत करते हो। एक दिन वह आदमी सोचा कि मैं अपने बेटे को ये एहसास कराऊंगा कि तुम कितना शांति से तमाम सुख सुविधाओं के साथ अपना जीवन व्यतीत करते हो। दोस्तों, आप भी देखे होंगे कि बहुत सारे ऐसे लड़के होते हैं कि माता पिता के, दादा परदादा के धन संपत्ति पे ऐशो आराम करते हैं। उन्हें इतने सारे सुख सुविधाएं बना बनाए मिल जाता है कि उन्हें किसी चीज़ की कमी ही नहीं लगती है और वो अपने जीवन में कुछ नहीं कर पाते हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो सुख सुविधाएं होते हुए भी नहीं कुछ कर पाते हैं और बहुत सारे लोग हैं कि उन सुख सुविधाओं के फ़ायदा उठाकर वो और आगे बढ़ते जाते हैं, ठीक ना। तो वो व्यक्ति यह सोचा कि वो अपने बेटे को ये एहसास कराएगा कि वह कितना सुख शांति से सुविधाओं के साथ जीवन व्यतीत कर रहा है, ठीक ना।
मेरे बेटे को ये भी पता चलना चाहिए कि समाज में बहुत सारे लोग गरीब होते हैं। मेरे बेटों को ये भी पता चलना चाहिए कि समाज में बहुत सारे लोग गरीब होते हैं और मैं, यहाँ पे होगा मैं, उसे ये भी दिखाऊंगा कि गरीब लोग कैसे अपना जीवन जीते हैं और मैं ये भी दिखाऊंगा कि गरीब लोग कैसे अपना जीवन जीते हैं, ताकि मेरा बेटा महसूस कर सके कि मैंने उसे कितनी सारी दौलत दी है और उसे धन दौलत का महत्व पता चले और उसे धन दौलत का महत्व पता चले। इसके बारे में सोचते हुए उस आदमी ने ये तय किया कि मैं, यहाँ पे मैं होगा, मैं लिखा गया, ठीक है, मैं अपने बेटे को एक दिन के लिए गांव, गांव दोस्तों ऐसे लिखा गया, ठीक है ना, गांव ऊपर चंद्रबिंदी रहेगा यहाँ पे, मैं ले जाऊंगा। और जहाँ पे भी आप देख, देख रहे हैं लिखा दिखाऊंगा, ले जाऊंगा, बतलाऊंगा, तो यहाँ पे ये बिंदी नहीं होगा, ये चंद्र बिंदी होगा, ठीक है ना। ये भी चीज़ आप सीखिए। यहाँ पे गलती टाइपिंग हुआ है, जैसे यहाँ पे जाऊंगा तो चंद्र बिंदी होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं दोस्तों। हम पूरा दिन वहाँ, ऐसे होगा चंद्रबिंदी, ठीक ना, वहाँ गांव चंद्रबिंदी होगा। गांव में दोस्तों मैं चंद्रबिंदु से रिलेटेड बहुत सारे मैं, अ, क्लासेज कराया हूँ, अभी हाल ही में मैं क्लासेज कराया हूँ, वहाँ पे मैं बताया था कि किस शब्द में चंद्रबिंदु लगेगा, कहाँ पे बिंदी लगेगा, और मैं आगे ये क्लास अपलोड कर भी दूंगा। अ, कल ही मैंने एक, अ, अन की मात्रा वाला क्लास अपलोड किया हूँ, अब आगे मैं चंद्रबिंदु वाला भी कर दूंगा बहुत जल्दी दोस्तों। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा ताकि आपको जितने महत्वपूर्ण वीडियो वो सब समय समय से मिलते रहे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है बिताएंगे, ये यहाँ पे चंद्रबिंदी होगा। एक दिन वो अपने बेटे को अपने पास के एक गांव में लेकर गया और वो दोनों पूरा दिन एक किसान के साथ रहे और वो दोनों पूरा दिन एक किसान के साथ रहे।
उस आदमी ने अपने बेटे को पूरा गाँव दिखाया और साथ ही गाँव में लोग कैसे रहते हैं, क्या करते हैं और क्या खाते पीते हैं, वो सब दिखाया। उस अमीर आदमी के बेटे के लिए ये सब बहुत नया था और उसने ये सब बड़े चाव से देखा और वो ये सब बड़े चाव से देखा। गाँव से वापिस लौटते समय अमीर आदमी ने अपने बेटे से पूछा कि बेटा, तुम्हें ये पिकनिक कैसा लगा? बेटे ने जवाब दिया, पापा, मुझे बहुत मज़ा आया। पिता ने, बेटे ने क्या जवाब दिया? पापा, मुझे बहुत मज़ा आया। पिता ने अपने बेटे से पूछा, पिता ने अपने बेटे से पूछा, बेटा, क्या तुमने देखा कि गाँव में गरीब लोग कैसे रहते हैं? बेटे ने कहा, हाँ पापा, मैंने सब कुछ देखा। पिता ने कहा, बेटा, तुमने वहाँ पर क्या देखा, मुझे बताओ। तुमने वहाँ पर क्या देखा, मुझे बताओ। बेटे ने कहा, पापा, मैंने देखा कि जैसे हमारे पास घर में एक कुत्ता है, वैसे गाँव में उन लोगों के पास गाय है। हमारे पास एक स्विमिंग पूल है जो कि सिर्फ हमारे घर की सीमाओं के भीतर सीमित है। उनके पास तालाब और नदियाँ हैं जिनकी कोई सीमा नहीं है। उनके पास तालाब और नदियाँ हैं जिनकी कोई सीमा नहीं है।
हमारे घर का लॉन घर की दीवार के साथ ही समाप्त हो जाता है। हमारे घर की लॉन और घर की दीवार के साथ ही समाप्त हो जाती है। दोस्तों यहाँ पर लिखा लॉन, क्या पढ़ेंगे इसको? लॉन। ये एक मात्रा ही होता है, इसको अ के रूप में पढ़ा जाता है। जैसे लॉन, कॉल, कैसे? देखिए कॉल ऐसे लिखा जाता है। बॉल, ठीक ना, इस तरीके से बॉल, रोल इस तरीके से, ठीक है। मॉल, देखिए मॉल, तो ये अ की मात्रा है दोस्तों। इसका भी मैं वीडियो बना दिया हूँ, अपने चैनल पे अपलोड कर दिया हूँ, नहीं देखेंगे तो देख लीजिएगा। बहुत बहुत सारे क्लासेज में करा दिया हूँ दोस्तों। हिंदी प्रैक्टिस के माध्यम से भी बहुत सारा चीज़ आप बहुत अच्छे से सीख पाएंगे, ठीक ना। तो वो लड़का क्या बोला कि हमारे घर का जो लॉन है घर की दीवार के साथ ही समाप्त हो जाता है। उन लोगों का घर का जो लॉन जमीन है, जो कि जहाँ, यहाँ पे क्या लिखा है इस जहाँ तक नज़र जाए वहाँ तक फैली हुई है, जहाँ तक नज़र चली जाए वहाँ तक फैली हुई है। बेटे का जवाब सुनकर पिता बहुत खुश हो जाते हैं। बेटे का जवाब सुनकर पिता बहुत खुश हो जाते हैं। बेटे ने आखिर में पिता से सिर्फ इतना ही कहा, पापा आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने ये सब मुझे दिखाया, बताया और मुझे एहसास भी करवाया कि हम वास्तव में कितने गरीब हैं, हम लोग वास्तव में कितने गरीब हैं। बेटे की ये आखिरी बात सुनकर उसके पिता आश्चर्यचकित हो जाते हैं। तो दोस्तों उन उस बेटे का सोच कितना अच्छा था और उस पिता का कितना सोचा था अच्छा था। दोस्तों किसी को भी, आपका भी बच्चा हो कोई भी हो, ज़मीनी स्तर पे जो शिक्षा दिया जा सकता है ना, किताबी किताब से नहीं मिल सकता है। इसलिए आप भी हमेशा प्रयास कीजिए अपने बच्चों को चीज़ों को दिखाने की, एहसास कराने की, महसूस कराने की, ताकि वो अपने जीवन में उसको आ, मतलब कि कायम रखे, आगे बढ़ाए और आगे बढ़ते जाए। तो दोस्तों आज का कहानी कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं या पुराने हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।